जैसा कि आप सभी जानती है कि हाल ही में बॉलिवूट के मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहलाए जाने वाले आमिर खान और सदी के महानायक अमिताब बच्चन की फिल्म ठक सॉफ हिंदुस्तान रिलीज की गई थी जिसके बाद से सोशल मीडिया पर ठक सॉफ हिंदुस्तान की काफी धजिया उड़ाई गई लेकि बॉलिवूट में एक और ऐसा खान है जिसने आमिर खान और अमिताब बच्चन की काफी धजिया उड़ाई हैं और डिरेक्टर के हाथ कटवाने की डिमांड तक कर डाली जिया दरसल वो कोई और नहीं बलकि के आर के हैं जो अक्सर ही अपने विवादित बयानों के चलते जाने जाते हैं के आरके के नाम से फेमस एक्टर प्रडूसर और फिल्म क्रिटिक कमाल राशित खान ने भी फिल्म ठक सॉफ हिंदुस्तान का रिव्यू सोशल मीडिया पर सारी क जिसमें के आर के ने आमिर और अमिताप की फिल्म की जमकर धजियां उडाई हैं बतारे के के आर के यह तक कह दिया कि फिल्म का स्क्रीन प्ले काफी खटीया है । डायलोग्स भी बक्वास हैं जो फिल्म के डारेक्टर विजयक परश्णा अचारे ने खोड लेके हैं तो इसके लिए उनके हाथ काट लिए जाने चाहिएं ताकि वो दुबारा ऐसा कुछ ना बना सकें। नेक्स्ट टनाइन न्यूजरूम से सुगन्दा नंकिरपो।